अब आप सब बहुत अच्छे से होंगे आज की वीडियो में मैं आपके साथ शॉर्ट कर रही हूं एक चोटा सा मेरा प्लांट शॉपिंग जो कि मैंने फर्स जन्वरी को किया था नहीं साल की शुब हमा उपनर स्टॉपिं जिसे कि मैं अपने गारडन प्लांट और और एड़ करना सकूं तो यहां पर आप देखने मेरे घारडन की खुभसूरत से गुलताओदी के फ्लावर जीज इस exponentially मैं अपनी इंडोर प्लेज कर दिया है जो कि मैंने एक वीडियो में आपके साथ शेयर भी किया था कि गुल्दाओदी के फ्लावर जब कम्प्लीट खिल जाते हैं तो उसके बाद आप उसे इंडो सिफ्ट कर सकते हैं ब्राइट लाइट में तो ये प्लांट आपके पास बहुत लंबे समय तक रहेगा क्यूंकि ये जो कुछ प्लांट आप देख रहे हैं ये खिल चुके हैं इनमें अब खिलने के लिए कुछ नहीं है इसलिए मैंने याँ सिफ्ट कर लिया इससे हमारे घर की भी खुबसूरती वर जाती है और आते जाते हमें ये खुबसूरत फुल भी नजर आते रहते हैं और मन को भाज प्रविक प्लाववर जबंधे शुकर बेंख डुबसूरत से ओंडर लाइड डेन धर राड आती है कि अपने कौनकर सी प्लांट निए और भीन ने यो ननी इन पौधों को लेके आई हूँ तो बरवीना के मैंने एक ही कलर लिये क्योंकि जहां से मैं प्लांट प्लांट में फूल खिले वे नहीं थे और बगएर फूल के पता नहीं चलता है कि कौन सा कलर आएगा इसलिए फिलाल मैं एक ही पौधा लेके आई हूँ और ये पौधा लगबग जहर चुका है तो ये दोनों पौधे में लेके आई हूँ और ये दोनों पौधे मुझे थर्टी फाइव रूपीस एच करके पड़े हैं यानि सेवेंटी रूपीस में मुझे ये दोनों पौधे मिले और यहां पर आप देखेंगे मेरे ये जो प्लांट सौपि कोलियस के प्लांट और मेरे पास लगबग 11-12 तरह कोलियस के प्लांट है तो यहां पर यह जो प्लांट देखने है ये कोलियस की ही एक खुबसूरत सी विराइटी है जो कि आप देखेंगे इसकी पतियां ट्विस्ट हो के फिर ग्रो होती है पहले स्टार्टिंग में सीधी मेरे पास कितने दिन तक चलेगा टिकेगा आगे आपको वीडियो में दिखने को मिल जाएगा तो इस प्लांट को मैंने 50 रुपिस में पचेस किया है वैसे कोलियस का प्लांट यह मुझे काफी महंगा मिला बट क्यूंकि यह प्लांट कुछ यूनिक था अलग था और मुझ इन में से एक यह है स्विक पोटेटो वाइन जो की ग्रीन कलर की है और एक यह पौधा है यह मुझे इसका नाम नहीं पता बट यह दिखने में काफी खुबसूरत है इसमें इस तरह से छोटे-छोटे-छोटे पिंक कलर के फूल आ रहे हैं तो आप इसका नाम मुझे जरू लेके आई हूँ मैं और बहुत ही अच्छी सी इसकी कटिंग मुझे मिल गई है अब इसे मुझे घ्रो करना है और क्यूंकि यह प्लांट कटिंग से घ्रो हो जाते हैं और इस प्लांट के बारे में उसी पार्क के केर टेकर ने कहा केर टेकर ने मुझे कहा कि यह भी कटिंग से ग्रो हो जाता है तो इसलिए मैं इस प्लांट को भी लेके आई हूँ अब मैं इसे लगाऊंगी और लगेगा यह नहीं लगेगा आगे किसी ना किसी वीडियो में आपको दिखने को मिल ही जाएगा बट यह बहुत ही जादा खुबसूरत लग रहा था यहां तो सिफ एक स् मैं दो प्लांट की कटिंग लेके आई हूँ इसमें तो आल्रेडी आप देखेंगे कि कुछ-कुछ जगह पर रूट्स भी बने वे हैं इनको मैं लगाऊंगी इन कटिंग को लगाऊंगी और लगने के बाद इसके क्या रेजल्ट होंगे किसी ना किसी वीडियो में मैं और अगर आप मेरे चानल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दें तो फ्रेंस चलिए मिलते हैं मगले किसी वीडियो में और किसी नहीं जानकारी के साथ ओके देन बाई